अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग समझ लेते हैं उर्दू का अगला चैप्टर, चैप्टर नंबर 15। और ये भी क्या है, Maktub negari का तीसरा मकतूब है, यानी कि लेटर राइटिंग का तीसरा ये लेटर है। दो लेटर हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, एक मिर्ज़ा गालिब का, एक अब्दुल गफूर का, और ये तीसरा लेटर है मकतूब है जिसको हम लोगों को पढ़ना है। और ये जो लेटर लिख रहे हैं ये लिख रहे हैं Mehdi afadi, यानी कि इस चैप्टर के, इस लेटर के जो मुसन्निफ़ हैं वो कौन है, Mehdi afadi। और Mehdi afadi किसको ये लेटर लिख रहे हैं, किसको ये ख़त लिख रहे हैं, ये लिख रहे हैं अपने दोस्त Maulvi Sayyed Maqbool Ahmad Samdani को, ठीक है। इसलिए इस चैप्टर का नाम क्या हो गया है, Maulvi Sayyed Maqbool Ahmad Samdani Ke NaamMehdi afadi। ठीक है, ज़रा Mehdi afadi के बारे में कुछ समझ लेते हैं। Mehdi afadi का जो असल नाम है यानी कि रियल नेम है वो है मेहदी हसन, ठीक है। इनकी पैदाइश हुई थी यानी कि इनका जन्म हुआ था 1828 ईस्वी को गोरखपुर में, ठीक है, याद रखना है। इनका ताल्लुक शयूख घराने से था, शयूख घराना मतलब शेख घराने से था, ठीक है। इनका इब्तदाई तालीम घर पर हुई, यानी कि इनका प्रारंभिक शिक्षा, शुरुआती जो शिक्षा था वो इनको घर से मिला। और उर्दू के अलावा फिर उन्होंने बाद में जाकर क्या किया, दूसरे स्कूल कॉलेज में नाम लिखवाया, फिर उन्होंने वहाँ से शिक्षा हासिल की। फिर उर्दू के अलावा उन्होंने अंग्रेज़ी और फ़ारसी में महारत हासिल की, यानी कि उर्दू के अलावा वो अंग्रेज़ी और फ़ारसी दोनों में महारत हासिल की, दोनों में नॉलेज हासिल किए और अंग्रेज़ी और फ़ारसी में पूरा निपुण हो गए, पूरे अच्छे तरीके से ये पढ़े, ठीक है। तीन शादियाँ की इन्होंने Mehdi afadi ने, ज़रा याद रखिएगा। देखिए कैसे, पहला लेटर मिर्ज़ा गालिब का था तो मिर्ज़ा गालिब का एक शादी, दूसरा लेटर किसका था, अब्दुल गफूर, तो उनका दो शादी, और ये तीसरा लेटर है Mehdi afadi का, तो इनका तीन शादी, ठीक है, याद रखेंगे इस तरह सीक्वेंस में, जैसे जैसे लेटर गया है उसी तरह इनकी शादियाँ भी बटी हुई है। तो Mehdi afadi का तीन शादियाँ हुई, ये आप लोगों को याद रखना है। और जो तीसरी बेगम और लास्ट बेगम थी उनका नाम था अजीमुन्निसा, ठीक है। लेकिन वो किस नाम से फेमस हो गई, मशहूर हो गई, बेगम मेहदी के नाम से, क्योंकि मेहदी की वो वाइफ थी Mehdi afadi की, इसीलिए वो बेगम मेहदी के नाम से क्या हो गई, फेमस हो गई, मशहूर हो गई। ये जो Mehdi afadi है ये मज़ामीन निगार भी थे, मतलब ये मज़मून ऐसे निबंध भी लिखा करते थे और बहुत अच्छे तरीके से मतलब मज़मून लिखा करते थे, मज़मून में ये फेमस है। और यहाँ पर इन्होंने अपने दोस्त Moulvi Sayyed Maqbool को क्या लिखा है, ख़त लिखा है। अब ज़रा इनके ख़त को पढ़ लेते हैं कि किस तरीके से अपने दोस्त को किस अंदाज में इन्होंने ख़त लिखा है, ठीक है। चैप्टर नंबर 15 मैं निकालती हूँ Mehdi afadi का। हाँ देखिए कैसे स्टार्टिंग की है इन्होंने। प्यारे मकबूल, आपके खुश सवाद नुक्ता खेज़ और लतीफ़ इनायत नामा के अगर दाद देता हूँ तो इस लिहाज से कि आपने नक़ाद के सहाफ़ी को सराहा है। वाह, कितना टफ टफ लफ्ज़ है ना इसमें, टफ टफ वर्ड है। आप भी, आप लोगों को कुछ भी नहीं समझ में आ रहा होगा, लेकिन फिर भी मैं समझा रही हूँ आप लोगों को। मतलब ये शुरू में लिख रहे हैं, प्यारे मकबूल, आपका जो मज़ेदार और नाजुक और मतलब पॉइंट वाला ख़त था, मतलब इनायतनामा था, जिससे पढ़ने में हमें बहुत अच्छा लगा, ठीक है। उसका अगर मैं दाद देता हूँ वो इसलिए कि आपने क्या किया है, जो सभ्यता और संस्कृति पर नज़र रखने वाले लोग होते हैं, आलोचना करने वाले आलोचक, उसको सराहा है। इसीलिए मैं आप लोग आपको उस ख़त की क्या करता हूँ, दाद देता हूँ कि आपने इतना उन सभी लोगों को ध्यान में रखकर इतने अच्छे तरीके से आपने ख़त लिखा, ठीक है। हम दोनों हाजी हुए जाते हैं, यानी कि हम आप भी हाजी हैं, हम भी हाजी हैं, लेकिन सच ये है कि आपके दायरे नज़र में होना वह भी अदबी हैसियत से मेरी कावशों का अगर वह दरअसल लायक एतराफ़ हो, एक ऐसा किस्मी सिला है जिससे दुनिया का बड़े से बड़ा मुसन्निफ़ भी मुस्तग़ना नहीं हो सकता। इसमें बोल रहे हैं कि आपके दायरे नज़र में मैं हूँ, यानी कि आपके नज़र में मैं हूँ और आप मुझे इतना चाहते हैं, इतना मानते हैं, इतना मुझे इज़्ज़त देते हैं, इस मतलब इससे मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ और मैं आपको क्या बयान करूँ, मैं कुछ नहीं कह सकता, आप इतना मुझे चाहते हैं कि भाई याद अय्याम से आपने मेरे दिल पर चोट लगाई, अब वह पहला सा जोबन कहाँ, वह कसाव और रख रखाव कहाँ। इसमें जो है ना Mehdi afadi बोल रहे हैं कि तुमने गुज़रे हुए ज़माने की याद दिला दी, बीती हुई बातों की याद दिला दी और आपने मेरे दिल पर चोट लगा दी, मतलब बी-, बीती हुई बातों को याद दिलाकर आपने मेरे दिल पर चोट लगा दी। अब वह पहला सा जोबन कहाँ, यानी कि अब पहले जैसी जवानी कहाँ और पहले जैसा शरीर में वो कसाव कहाँ, वो रख रखाव कहाँ। आगे देखिए वो एक शेर लिखे हैं, आग थे इब्तदाए इश्क में हम, हो गए खाक इंतहा ये है। मतलब बोल रहे हैं शुरुआती जो इश्क था उसमें हम आग थे, अब क्या हो गए हैं, अब बिल्कुल खाक हो गए हैं, अब राख हो गए हैं। हम दोनों इब्तदाए इश्क में आग थे पहले के ज़माने में, अभी खाक हो गए हैं, राख हो गए हैं। पिछली तस्वीर का एक खाका रह गया है जिसे मुश्किल से पहुँचा पहचानिएगा, दूर से बैठे किस्से सुना कीजिए और यह बात बुढ़ापे में भी पर सितारों की कमी नहीं है। मतलब बोल रहे हैं इसमें कि पिछली त, पिछली तस्वीर का मतलब पहले ज़माने की तस्वीर का एक खाका रह गया है, नमूना रह गया है, उसको ज़रा मुश्किल से पहचानिएगा अच्छा से बैठकर। और अभी तो बुढ़ापे में, अभी मैं बूढ़ा होगा हो गया हूँ, लेकिन चाहने वालों की कमी नहीं है, मुझे उतना ही लोग चाहते थे जितना पहले चाहते हैं। इससे खुश हुआ। कैसा फ़र्क मर्तबत या तो बनने वालों की घड़ी हुई इस्तिलाह है, असील मुर्ग की एक टांग, मुझे मेरे चाहने वाले वैसा ही पाएंगे जैसा पिछली सदी में था, कुछ खबर भी है। मतलब बोल रहे हैं जितना मर्तबा मुझे पहले मिलता था, जितना लोग मुझे पहले चाहते थे, अभी मुझे मेरे चाहने वाले वैसे ही मुझे पाएंगे, वो मेरे में कोई मतलब बदलाव नहीं है, जैसे मुझे पहले चाहते थे उसी तरह बिल्कुल मैं अभी भी हूँ, मैं कुछ भी नहीं बदला हूँ, बिल्कुल उसी तरह हूँ। कुछ खबर भी है, मतलब कुछ खबर भी दे रहे हैं Mehdi afadi मौलवी अपने मतलब दोस्त को सैयद मकबूल को। क्या खबर दे रहे हैं? हुस्न व इश्क की फितनागिरी जिसने की थी वह साया की तरह साथ है और फतूहात का सिलसिला है सिलसिला है कि कायम है। मतलब बोल रहे हैं जिससे मैं मोहब्बत की थी उससे मेरी शादी हो गई, अब वो मेरे साथ है और हम लोग खुशहाल ज़िंदगी जी रहे हैं। आपको पूछनी है कि कौन बुज़ुर्ग है, क्या बताऊं, बढ़ी हुई दाढ़ी के साथ पीसी के लायक नहीं रहा। मतलब बोल रहे हैं आप पूछ रहे हैं कि कौन बुज़ुर्ग हो गया है, कौन बूढ़ा हो गया है, मेरी तो दाढ़ी बहुत मतलब बड़ी बड़ी हो गई है कि बताने के लायक और दिखाने के लायक नहीं है। अच्छा मेरे मेरे परिस्तान तक कब आओगे? बोल रहे हैं कि अच्छा मेरे घर कब आओगे। अपने घर को क्या बोले? परिस्तान। परिस्तान उसको बोला जाता है जहाँ पर परियाँ रहा करती हैं, परियाँ, ठीक है। आपकी तौफीक तो देख ली, लेकिन मुझे उन्नीस के बाद और बड़े दिन से पहले ज़रूर बुलाइए कि ज़ाब्ता का सलाम तो हो जाए, बड़े साहब की ज़ियारत के बाद ज़रा आपको तफसील से देख लूँगा। मतलब बोल रहे हैं आपकी तौफीक तो देख ली, मतलब आपका अवसर तो देख लिया, आप आपसे बात कर ली, हर एक एक चीज़ देख ली, अब मुझे उन्नीस के बाद बड़े दिन में बुलाइएगा ताकि हर किसी से मिल सकूँ मैं, और ख़ासकर आपसे मैं मिल सकूँ और आपको आपको तफसील से देख लूँ, यानी कि अच्छे तरीके से देख लूँ और आपसे हर वो पुरानी बातें करें करूँ जिस जो हम लोग पहले कर चुके हैं, ठीक है। ये मतलब मिलने की बात कर रहे हैं Mehdi afadi अपने दोस्त से। बहुत ही अच्छा तरीक़ा से ख़त लिखा है, लेकिन टफ टफ लैंग्वेज का इस्तेमाल किया, टफ टफ शब्द का इस्तेमाल किया गया, बहुत कठिन जो आप लोगों को समझ में नहीं आएगा, और उम्मीद है कि आप लोगों को ये ख़त समझ में आया होगा जो मैं बताई हूँ, ठीक है। इसी के साथ आप लोगों का ये ख़त कंप्लीट होता है। अब ज़रा इसके क्वेश्चन आंसर को देख लेते हैं कैसे स्टार्ट होता है आप लोगों का मुख्तसर तरीन सवालात से, यानी कि अति लघु उत्तरीय से। सबसे पहला सवाल है कि Mehdi afadi कब और कहाँ पैदा हुए? तो Mehdi afadi 1828 ईस्वी को गोरखपुर में पैदा हुए, ठीक है। दूसरा सवाल है Mehdi afadi ने कितनी शादियाँ की थी? तो Mehdi afadi ने तीन शादियाँ की थी, बस इतना ही लिखना है, ठीक है। तीसरा सवाल है Mehdi afadi को उर्दू के अलावा किन किन ज़ुबानों में महारत हासिल थी? मतलब वो उर्दू के अलावा किन किन ज़ुबानों में, किन किन भाषा में निपुण थे, उनके पास नॉलेज था। तो उर्दू के अलावा वो अंग्रेजी और फ़ारसी दोनों में महारत हासिल थी, वो दोनों में निपुण थे, ठीक है। आगे देखिए चार नंबर सवाल, Mehdi afadi की बेगम का नाम क्या था और वह किस नाम से मशहूर मशहूर थी? मतलब Mehdi afadi की बेगम का क्या नाम था? अजीमुन्निसा बेगम। ये तीसरी और लास्ट बेगम थी और ये मशहूर हो गई बेगम मेहदी के नाम से, ठीक है। पाँच नंबर सवाल है Mehdi afadi का असल नाम क्या है? तो Mehdi afadi का असल असल नाम यानी कि रियल नेम है Mehdi hasan, ठीक है। मुख्तसर सवाल अब आता है, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न। सबसे पहला सवाल है मकतूब की तारीफ़ कीजिए। मकतूब मतलब क्या होता है? ख़त, लेटर, उसी की तारीफ़ करना है, बताना है कि ख़त किसे कहते हैं। तो ये आप लोग पांच सेंटेंस में, पांच जुमले में बताएंगे, ठीक है। दूसरा सवाल है Mehdi afadi के बारे में पांच जुमले लिखिए। लीजिए Mehdi afadi के बारे में पांच सेंटेंस में लिख देना है, वो आप लोग खुद से लिखेंगे, बहुत आसान है। तीसरा सवाल है Mehdi afadi ने अपने ख़त में किसको मुखातिब किया है और वह क्या कहना चाहते हैं?
मतलब Mehdi afadi अपना जो ख़त है वो किसको दिया है, किसको भेजे हैं, तो अपने दोस्त को भेजे हैं। और उसमें क्या कहना चाहते हैं, तो उसमें यही कहना चाहते हैं कि मुझे खुशी होती है कि आप हमें याद करते हैं, इतना प्यार देते हैं, इतना चाहते हैं मुझे, इतना मेरी कदर करते हैं। ठीक है, ये सब बताने की कोशिश की है Mehdi afadi. वैसे तो आप लोगों को मैं ख़त पढ़कर बता ही दी। आगे देखिए 4 नंबर सवाल है, दर्ज ज़ैल मुहावरों के मानी लिखिए। ये मुहावरा दिया है दो तीन ठो, उसका मानी बताना है। ज़ेर व ज़बर होना, इसका मतलब क्या होता है? ज़ेर व ज़बर मुहावरा है, जैसे आप हिंदी में बनाते हैं उसी तरह उर्दू में भी है। ज़ेर व ज़बर होना का क्या मतलब है? मिल जाना, घुल मिल जाना। ठीक है। आँख दिखाना, आँख दिखाना मतलब कोई आँख क्यों दिखाता है? धमकी देना। ठीक है। हथेली पर सरसों जमाना, बताइए हथेली पर कभी सरसों जम सकता है? उग सकता है? नहीं उगेगा। मतलब नामुमकिन काम को मुमकिन करना है कि नहीं। 5 नंबर सवाल है, दर्ज ज़ैल अल्फाज के अजदाद बनाइए, यानी कि उल्टा लिखिए। अल्फाज और अजदाद क्या है मैं ऑलरेडी उर्दू ग्रामर में बता चुकी हूँ। आप लोग इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है वो उर्दू ग्रामर के नाम से प्लेलिस्ट से आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं अल्फाज और अजदाद का। ठीक है, फिर भी मैं बता दे रही हूँ, जिस्म का अजदाद यानी कि उल्टा क्या होगा, तो जिस्म का रूह, दुनिया का आखिरत, इसी तरह गुर्बत का इमारत, आप लोग खुद से लिखेंगे। अब बात आती है तवील सवालात का। पहला सवाल है, Maktub negari के आगाज़ व इर्तिक़ाए पर रोशनी डालिए, यानी कि Maktub negari लेटर राइटिंग का आगाज़ और इर्तिक़ाए पर रोशनी डालना है, मतलब उसकी शुरुआत कैसे हुई, कैसे उसका विकास हुआ, यही आप लोगों को बताना है कि लेटर राइटिंग का कैसे विकास हुआ। दूसरा सवाल है, Mehdi afadi की मक-, Maktub negari का फ़नी जायज़ा लीजिए। Mehdi afadi जो ख़त लिख रहे हैं लेटर राइटिंग, उनका जायज़ा लेना है, वो कैसे लिखते हैं। ठीक है, ओवरव्यू करना है, टेक्निकल रिव्यू देना है उनके लेटर राइटिंग का, Maktub negari का। तीसरा सवाल है, गालिब और Mehdi afadi के ख़तूत के फ़र्क को वाज़ी करें। मिर्ज़ा गालिब जो कि पहला ख़त हम लोग उन्हीं का पढ़े थे मिर्ज़ा गालिब का, और ये तीसरा ख़त Mehdi afadi का। तो मिर्ज़ा गालिब का और Mehdi afadi इन दोनों के ख़त लिखने में क्या करना है, फ़र्क वाज़ी करना है कि दोनों में क्या फ़र्क है। ठीक है, गाल-, मिर्ज़ा गालिब की लिखी हुई ख़त और Mehdi afadi की लिखी हुई ख़त में। ठीक है, आगे देखिए 4 नंबर सवाल, Mehdi afadi का मुख्तसर तारीफ़ पेश कीजिए। Mehdi afadi के बारे में तारीफ़ लिखना है तो आप लोग खुद से लिखेंगे। ये ब-, मतलब ये तवील सवालात है तो दीर्घ मतलब बड़ा बड़ा लिखना पड़ेगा आप लोगों को। Mehdi afadi के बारे में थोड़ा लंबा चौड़ा लिखेंगे, उनका तारीफ़ पेश कीजिएगा। ठीक है, 5 नंबर और लास्ट सवाल है, Mehdi afadi के मज़ामीन की खसूसियात बयान कीजिए। यानी कि Mehdi afadi जो है वो जो मज़मून लिखा करते थे वो मज़मून यानी कि निबंध का खसूसियात यानी कि फ़ीचर्स बताना है, विशेषता बताना है कि Mehdi afadi की जो ऐसे था निबंध था उसमें क्या मतलब फ़ीचर्स, क्या विशेषता है। ठीक है, और इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 15 ख़त्म होता है और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर 16 को स्टार्ट करेंगे और उसको भी बहुत अच्छे तरीके से कंप्लीट करेंगे।
इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।